Hello guys, how are you all. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं historical school of jurisprudence by the Friedrich Carl von Savigny. Short में हम यहाँ पर इनको Savigny कहेंगे और इनके द्वारा एक theory volksgeist दी गई है, उसको भी हम आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो के मेन मेन की पॉइंट जो हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, वो हम यहाँ पर क्या क्या चीज़ें डिस्कस करेंगे। एक तो historical school of jurisprudence क्या है और फ्रेडरिच कार्ल Savigny कौन है, उन्होंने कौन कौन सी थ्योरी, कौन कौन से प्रिंसिपल दिए हैं, वो चीज़ें हम इसमें डिस्कस करेंगे। और theory of volksgeist क्या है, इसका क्रिटिसिज्म क्या दिया गया है अलग अलग जूरिस्ट के द्वारा Savigny की जितनी भी थ्योरीज हैं या उन्होंने historical school के रिगार्डिंग जो कुछ भी कहा है उसका क्रिटिसिज्म भी यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने historical school है वो हमने पिछली वीडियो के अंदर डिस्कस कर लिया है, जो कि आप यहाँ पर आई बटन में जा कर के देख सकते हो। ये इसकी पिछली वीडियो का थंबनेल होगा जो कि आप यूट्यूब पे भी सर्च मार सकते हो। और अगर आप अलग अलग प्लेलिस्ट देखना चाहते हैं तो Lawnotes4u सर्च मारिए, चैनल पे जाइए, इसको सब्सक्राइब करिए कीजिए। और प्लेलिस्ट में यहाँ पर इंटरनेशनल लॉ, jurisprudence, ये अलग अलग यहाँ पर है जो प्लेलिस्ट है वो अपलोड की जा रही है धीरे धीरे, तो वो आप वहाँ पर जा कर के चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम अब देखते हैं कि Savigny कौन है, इनका फुल नेम क्या है, फ्रेडरिच कार्ल वॉन Savigny. ठीक है, ये एक जर्मन जूरिस्ट हैं नाइनटीन सेंचुरी के, और ये एक पायनियर भी हैं historical school of law के। किसके थ्रू? अपने जो कंसेप्ट है वो जिसका उसके थ्रू, यानी कि जिसका मतलब क्या है, स्पिरिट ऑफ पीपल, यानी कि लोगों का कंसाइंस, अंतरात्मा, जिसके थ्रू लॉ को यहाँ पर फ्रेम किया है, उसी को यहाँ पर Savigny जी ने एक्सप्लेन किया है। और ये कब बॉर्न हुए थे? फरवरी ट्वेंटी फर्स्ट सेवनटीन सेवेंटी नाइन को फ्रैंकफर्ट जर्मनी में। और स्टडी कहाँ की है? University of Marburg and Gottingen, and एक डीपर नॉलेज ली है रोमन लॉ की अपनी लाइफ टाइम के दौरान। और इनके बारे में क्या कह सकते हैं कि ये एक professor of university of Berlin eighteen ten में ये हैं जो वहाँ पर काम कर चुके हैं एज ए प्रोफेसर के तौर पर। और ये Prussian minister of justice eight के तौर पर भी अपॉइंट किए जा चुके हैं 1848 के अंदर। और डाई कब हुए थे? ये ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अक्टूबर 1861 में इन्होंने अपनी जीवन यात्रा है वो यहाँ पर पूरी की थी। और इन्होंने स्कूल है वो कौन से दिए हैं? तो इन्होंने जो historical school of jurisprudence है उसमें अपना है कंट्रीब्यूशन दिया है। नो डाउट वो हमने पिछली वीडियो में डिस्कस कर लिया है historical school of law क्या होता है। और आज इनका यहाँ पर हम कंट्रीब्यूशन डिस्कस करेंगे भी इन्होंने इस स्कूल में क्या कंट्रीब्यूशन किया है। और अब अगर इनके वर्क की बात करें तो इन्होंने क्या क्या चीज़ें दी हैं। इन्होंने दिया है लॉ ऑफ पोजीशंस, ये 1803 में इन्होंने लॉ ऑफ पोजीशन दिया है। सेकंड इनका वर्क है the history of Roman law in middle age, in six volume में है जो कि 1818 से लेकर के 31 तक है। और system of modern Roman law 1840 से लेकर के 49 तक।
और नेक्स्ट एक इनका वर्क है वो क्या है, जस्ट पोजिशनेस ऑफ सिविल लॉ। तो ये इनके कुछ वर्क हैं जो इन्होंने अपनी लाइफ टाइम में हैं दिए हैं। और नेक्स्ट आता है कि वो जिस जो थ्योरी है वो क्या है, इसका मीनिंग क्या है। तो ये देखते हैं कि ये जो वोल्कजिस्ट है ये दो शब्द हैं, दो वर्ड हैं, उनको मिला करके बना गया। चलिए इन दोनों वर्डों को अलग-अलग करते हैं। पहला क्या है, वर्क्स, जिसका मतलब क्या है, पीपल, यानी कि लोग, हम लोग, पीपल। और सेकंड क्या है, जिस्ट। जिस्ट क्या है, कॉमन विल, हमारी विल क्या है, आपकी क्या है, उनकी क्या है, उन सभी की जो इच्छाएँ हैं उनको कॉमन, कॉमन क्या है उनमें से, उन सभी को यहाँ पर वोल्कजिस्ट कहा गया है। जैसे ये बहुत सारे पीपल हैं, इनकी अलग-अलग विल है, लेकिन यहाँ पर कुछ ऐसी इच्छाएँ हैं जो कि कॉमन होंगी। जैसे ये भी कुछ चाहता होगा और वही सेम चीज़ ये भी चाहता है, ये भी चाहता है, ये एक दो इनमें से नहीं हो सकते हैं, लेकिन मोस्टली तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर उठा करके वोल्कजिस्ट बन गई है। और इन्हीं वोल्कजिस्ट को ही यहाँ पर लॉ ऑफ द सोसाइटी माना गया है। अब उसके बाद में हम देखते हैं सिंपल सेंस में वोल्कजिस्ट क्या है, एक जनरल कॉमन परसेप्शन है पीपल की, लोगों की, and spirit of the people, यानी कि एक तरह से अंतरात्मा, कंसाइंस है जो लोगों की जनरल सेंस, कॉमन परसेप्शन, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या कहता है कि इसके अंदर सेविग्नी का मेन आइडिया क्या है इस थ्योरी के पीछे का, कि लॉ है वो क्या है, एक एक्सप्रेशन है उनकी इच्छाओं का, यानी कि लोगों के दिमाग में क्या इच्छा आई उन्होंने उसको एक्सप्रेस कर दिया, वही लॉ है। एंड इट ये है जो सेविग्नी के अकॉर्डिंग किसी डेलिबरेट लेजिस्लेशन से बनकर नहीं है, ये डेवलप कैसे हुई है, as a consciousness of the nation rise, यानी कि नेशन की चेतना क्या है उसके तौर पर यहाँ पर इसको डेवलप किया गया है, विकसित हुई है वोल्कजिस्ट की थ्योरी। और जो मेन आधार क्या है, क्या था वोल्कजिस्ट थ्योरी का, वो क्या था, legal system of the nation is mainly क्या है, इन्फ्लुएंस्ड होता है from the historical culture and tradition of the people. और ये इसकी ग्रोथ क्या थी, वो लोकेटेड थी उनके एक्सेप्टेंस में, यानी कि लोग हैं जो हिस्टोरिकल पुराने ऐतिहासिक टाइम से क्या क्या चीज़ें, क्या कल्चर है, क्या ट्रेडिशन है, क्या चीज़ें वो कॉमनली फॉलो कर रहे हैं, यानी कि उनकी जो विल है, ये भी उनकी इच्छा है कि हम आज ये वाली जो ट्रेडिशन है, ये कल्चर है, हम फॉलो कर रहे हैं, ज़्यादा लोग हैं वो उसको फॉलो कर रहे हैं कॉमनली, तो वही चीज़ को यहाँ पर उन्होंने अपनी एक्सेप्टेंस देते गए, उसी हिसाब से उसके अंदर ग्रोथ होती गई। धीरे धीरे उन्होंने किसी एक कल्चर को अपनाया, फिर दूसरे को, तीसरे को, इस तरह से उन्होंने कॉमनली एक्सेप्टेंस उनको देते रहे। इसी तरह से वो चीज़ है, वो लॉ है, वो ग्रोथ होता गया, होता गया। लीगल सिस्टम है वो उसी नेशन के अंदर उसके थ्रू इन्फ्लुएंस्ड होकर के बना। तो ये थी वोल्कजिस्ट की थ्योरी।
तो ये इस तरह से है जो Savigny ने Volksgeist को यहाँ पर बताया है। अब उसके बाद में देखते हैं इसकी jurisprudential study of the theory, यानी कि जूरिस्प्रूडेंस के तौर पर इस थ्योरी को किस तरह से देखा गया है। तो उसमें सबसे पहला पॉइंट आता है law prevails basically in the society. किस तरह से लॉ है वो प्रिवेल करता है। तो ये कुछ पॉइंट है इसके मेन मेन देख लेते हैं कि लॉ क्या है, प्रोडक्ट है किसका, पीपल, लोगों की life living in the particular society के अंदर वो किस तरह से रह रहा है, और ये एक आउटकम परिणाम है उस सोसाइटी के कल्चर का। लोग किस तरह से अपनी ज़िंदगी जी रहे हैं उस पार्टिकुलर सोसाइटी में, सभी की नहीं, पार्टिकुलर सोसाइटी की। उसके अलावा अलग सोसाइटी है, उसके अंदर पार्टिकुलरली किस तरह से रह रहे हैं, उस सोसाइटी का कल्चर क्या है, उसका परिणाम है लॉ। और ये एम्बडी क्या करता है, पूरी की पूरी इंड हिस्ट्री की, नेशन कल्चर की, और और रिफ्लेक्ट क्या करता है लॉ, ये इनर कन्विक्शंस और जो कि रूट है उस सोसाइटी की कॉमन एक्सपीरियंस की, यानी कि कॉमनली वहाँ पर क्या एक्सपीरियंस हो रहा है उस सोसाइटी के अंदर लोगों के द्वारा, उसके अंदर से जो इनर कन्विक्शंस हैं उसी को, उस कल्चर को, उनको यहाँ पर ये रिफ्लेक्ट कर रही है पूरी की पूरी हिस्ट्री, वो यहाँ पर एम्बेडी किया गया है। और Volksgeist ग्रेजुअली ड्राइव क्या करती है, law to develop over the course of history. ठीक है, लॉ को इसने Volksgeist के अकॉर्डिंग धीरे धीरे जो हिस्ट्री जिस तरह से आगे आगे डेवलप होती गई उसी के अकॉर्डिंग लॉ वहाँ पर डेवलप हुआ है। Savigny के अकॉर्डिंग एक थोरो अंडरस्टैंडिंग अगर हम कहें हिस्ट्री की और पीपल की या सोसाइटी की अगर हम बात करें तो वहाँ पर नेसेसरी क्या है for studying the law accurately, उस लॉ को एक्यूरेटली स्टडी करना यहाँ पर उस चीज़ की नेसेसिटी माना है as per the Savigny. Savigny ने ये यहाँ पर कहा है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट में क्या कहते हैं कि law develops like language. Language किस तरह से डेवलप होती है, लैंग्वेज एक पार्टिकुलर सोसाइटी में, ये कुछ पॉइंट देखते हैं उसी के हिसाब से हम देखें कि पहले सबसे पहले हम जनरली देखते हैं कि लैंग्वेज आप देखो किस तरह से डेवलप होगी। लैंग्वेज एक पार्टिकुलर एरिया में कुछ है, फिर पार्टिकुलर एरिया में कुछ है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम इंडिया की बात करें तो यहाँ पर बहुत सारी लैंग्वेजेस हैं। कुछ लैंग्वेजेस को यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन ने रिकॉग्नाइज कर रखा है, कुछ जैसे छोटे छोटे गाँव में है या पार्टिकुलर किसी कम्युनिटी में थोड़ी थोड़ी डिफरेंस रहता है लैंग्वेजेस के अंदर, वो अलग अलग तरीके से यहाँ पर सोसाइटी टू सोसाइटी डिफर करती रह रही करती है, कहीं पर थोड़ी डिफर करती है, कहीं पर बहुत ही ज़्यादा डिफर करती है। तो उसी तरह से लॉ यहाँ पर डेवलप हुआ है, ये कहना है Savigny जी का। वो क्या कहते हैं कि लॉ एक नेशनल करेक्टर है और ये डेवलप होता है लैंग्वेज के रिगार्डिंग उस नेशन के अंदर, जो कि अकेले उन पीपल या उस ग्रुप की लोगों के ऊपर या बिलीफ के ऊपर है जो बाइंड नहीं है, बल्कि वो क्या है, ग्रो भी होती है उसके ऊपर।
बल्कि वो क्या है, ग्रो भी होती हैं उस सोसाइटी की डेवलपमेंट के साथ साथ। यानी कि उस सोसाइटी में वो जिस तरह से लैंग्वेज बाइंड है उसी तरह से वो बाइंड है और साथ में वो ग्रो भी होती है, अकेली बाइंड नहीं है, ग्रो भी होता है लॉ विद दी सोसाइटी की डेवलपमेंट के साथ। और जो डेवलपमेंट है इन दोनों एलिमेंट की, यानी कि लॉ की और लैंग्वेज की, वो हैंड इन हैंड चलती रहती है, यानी कि साथ साथ चलती है। यानी कि यहाँ पर लैंग्वेज भी डेवलप हो रही है, उसी तरह से लॉ भी डेवलप हो रहा है, इसी तरह से इनको माना गया है। हिस्ट्री के अंदर ये एक प्रूफ है कि लॉ है वो डेवलप्ड होता है अकॉर्डिंग टू दी पहले के जितने भी प्री एग्जिस्टिंग मैनर हैं सोसाइटी के अंदर उन्हीं के अकॉर्डिंग होता है and approved by the national character like language. Language जैसे पहले से सोसाइटी में एक फर्स्ट करेक्टर जिस तरह से लैंग्वेज का आया है, फिर सेकंड करेक्टर आया, थर्ड आया, वर्ड आया, उसी तरह से वो डेवलप होती रही है। अब एकदम से ये तो नहीं है हमने आज ही नई लैंग्वेज इंट्रोड्यूस कर दी, उसी तरह से लॉ भी आज ही इंट्रोड्यूस नहीं हो सकता। ये जो भी पहले से एग्जिस्टिंग मैनर है उस सोसाइटी के अंदर, उस सोसाइटी के अंदर हिस्ट्री क्या है, उस नेशन का करेक्टर क्या है, और उसी तरीके से यहाँ पर उस लॉ को अप्रूव किया जाता है नेशनल करेक्टर के तौर पर, जैसे लैंग्वेज को यहाँ पर माना गया है फ्रॉम दी हिस्ट्री, ये धीरे धीरे डेवलप हुई, उसी तरह से लॉ भी यहाँ पर धीरे धीरे लैंग्वेज की तरह से ये है डेवलप होता है। ठीक है, आई होप कि आपको ये पॉइंट भी अच्छे अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि लॉ क्या है, एक कंटिन्यूअस एंड रेगुलेट प्रोसेस है। कंटिन्यूअस और रेगुलर किस तरह से, चलिए पॉइंट देखते हैं। लॉ एक कंटिन्यूअस अनब्रेकेबल प्रोसेस है जो कि कॉमन कल्चर और बिलीफ उस सोसाइटी के द्वारा बाउंड किया जाता है, not the product of the day. एक दिन हमने मान लीजिए कोई भी कल्चर है, एक दिन सिंगल डे के लिए हमने फॉलो किया, क्या वो लॉ बनेगा? नहीं बनेगा। उसको regularly every day, day to day life में उसको कंटिन्यूसली अनब्रेकेबल, बीच में छूटना नहीं है। यानी ये नहीं है कि हमने आज कल और यहाँ पर चार दिन इसको फॉलो कर लिया, उसके बाद में हमने इसको छोड़ दिया, महीना दो महीना छोड़ दिया, फिर दोबारा से उसको फॉलो कर दिया, फिर उसको साल दो साल छोड़ दिया, फिर फॉलो कर दिया, ये नहीं होना चाहिए। कंटिन्यूस अनब्रेकेबल प्रोसेस है, वही यहाँ पर लॉ बनेगा। ये डेवलप क्या होता है by the regular continuous process, ये हो चुका है। कस्टमर यूजेस है सोसाइटी के अंदर, कॉमन कंसेप्ट दी गई है सोसाइटी के द्वारा, उनको फॉलो कर करके इन द बिगिनिंग में शुरू में पीपल फॉलो करते हैं बिना किसी हेजिटेशन के और अपनी इंश्योर कर देते हैं विलिंगनेस की, जो उनको फॉलो नहीं करते सॉलिट्यूड बन जाते हैं उस सोसाइटी के अंदर, यानी कि किस तरह से अकेले टाइप में हो जाते हैं। फाइनली उनको वो चीज़ है वो फॉलो करनी पड़ती है, धीरे धीरे वो यूजेस है या कस्टम है वो वहाँ पर क्या बन जाती है, कॉमन बन जाती है। और उसी तरह से वो जो थिंग है या वो यूजेस है, वो कस्टम है, वो यहाँ पर लॉ का शेप ले लेती है सोसाइटी के अंदर। ये तो है नहीं अगर हमने पार्टिकुलर कोई कस्टम या यूजेस शुरू करी है वो सोसाइटी के सारे के सारे लोग उसको फॉलो करेंगे, नहीं, ये कभी नहीं होता।
हर सोसाइटी में दो चार बंदे ऐसे होते हैं जिन्होंने कुछ न कुछ अपोज करना ही होता है। आज भी प्रेजेंट है ये बात और पुराने टाइम में भी प्रेजेंट थी। यहाँ पर हर सोसाइटी में कुछ लोग होते हैं जो हर एक चीज़ का अपोज करते हैं। उसी तरह से कोई भी कस्टम यूजेज आती है तो वो सभी के द्वारा फॉलो नहीं होती है, कुछ लोग उसको नहीं फॉलो करते, लेकिन बाद में धीरे धीरे अगर वो कस्टम है सभी के द्वारा, मोस्टली लोगों के द्वारा, मेजोरिटी के द्वारा फॉलो की जाती है, तो फिर ये भी उसमें आ जाते हैं ऑटोमेटिकली, और यही चीज़ है बाद में शेप कर लेती है एज ए लॉ उस सोसाइटी के अंदर। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि Savigny की ओपिनियन क्या है कोडिफिकेशन ऑफ लॉ के बारे में। अब इस पॉइंट में अगर हम बात करें तो यहाँ पर Savigny ने कोडिफिकेशन के बारे में कुछ नहीं कहा गया है, और ये इसी आधार पर हम कह सकते हैं कि वो कोडिफिकेशन ऑफ लॉ के खिलाफ है, अगेंस्ट है। वो क्या सोचते हैं कि जो डेवलपमेंट ऑफ लॉ है वो हिस्टोरिकल नॉलेज के आधार पर होनी चाहिए, not on the arbitrary legislation. उसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि
द इनिशियली डेवलपमेंट क्या है लॉ की, वो क्या थी, नेचुरल थी, एंड उसके बाद में है वो जूरिस्ट के द्वारा यहाँ पर डेवलप की गई। यहाँ पर Savigny क्या कहते हैं, उन्होंने क्या कहा है कि अर्ली स्टेज की जो लॉ है वो डेवलप हुआ था naturally and spontaneously according to the internal need of this people. But उसके बाद में जो पीपल है एक सर्टेन लेवल पे पहुँच चुके थे, एक सिविलाइजेशन के ऊपर पहुँच चुके थे, और डिफरेंट डिफरेंट जो नेशनल एक्टिविटीज़ थी वो डेवलप कर रही थी लॉ को अकॉर्डिंगली, उसी के अकॉर्डिंग।
अब उसके बाद में क्रिटिसिज्म की बात करते हैं। अगर हम क्रिटिसिज्म की बात करें तो हमने अब तक ऑलरेडी डिस्कस कर दिया है कि एक यूनिफॉर्म और प्रिसाइज डेफिनेशन लॉ की है, बहुत दूर की बात है रियलिटी के अंदर एक लॉ की प्रिसाइज और यूनिफॉर्म डेफिनेशन देना। और Savigny की जो volksgeist है वो कोई एक्सेप्शन नहीं है इस चीज़ का भी हाँ Savigny ने volksgeist दिया ये एक लॉ है, नहीं, ये कोई एक्सेप्शन नहीं है। ये भी उसी क्राइटेरिया के अंदर आती है कि एक डेफिनेशन है प्रीसियस या यूनिफॉर्म नहीं दी जा सकती रियलिटी के अंदर। इट हैज़ सम, इसके कुछ क्रिटिसिज्म भी हैं जो कि अदर जूरिस्ट हैं, यानी कि यार हम ह्यूमन माइंड है, डिफर करते हैं सोसाइटी टू सोसाइटी, इवन एक सोसाइटी में भी डिफर करते हैं। तो ये अदर जूरिस्ट ने इनको क्रिटिसाइज किया है जो कि इस प्रकार से हैं। Volksgeist not always law. First point क्या है, ये हमेशा लॉ नहीं हो सकती। डाइस क्या कहते हैं कि बहुत सारे इंस्टीट्यूशन जैसे कि slavery have organized not in the Volksgeist but in the convenience of the ruling oligarchy, यानी कि आप कभी भी अपने माइंड से स्लेवरी को रिकॉग्नाइज नहीं करोगे, आप नहीं कहोगे कि यहाँ पर स्लेवरी को एज ए लॉ लाया जाए, यानी कि volksgeist यानी कि स्पिरिट ऑफ द पीपल नहीं कहती ये। लेकिन रूलिंग जो ऊपर जो भी बंदा रूलर थे पहले, उन्होंने यहाँ पर स्लेवरी, आपने हिस्ट्री में पढ़ा है कि स्लेवरी एग्जिस्ट करती थी, गुलामी एग्जिस्ट करती थी, तो वो क्या है यहाँ पर लॉ नहीं है। लेकिन कुछ लोगों की तो यहाँ पर स्पिरिट है, जो रूलिंग रूलिंग रूलर थे वो अपनी कंसाइंस थे, अपने स्पिरिट से यहाँ पर गुलाम रखते थे, लेकिन उसको लॉ तो नहीं कह सकते ना, क्योंकि वो सोसाइटी के लिए सही नहीं है।
नेक्स्ट पॉइंट क्या कहता है कि यहाँ पर ये क्लियर नहीं है, नहीं है ना, वो वॉक्स कौन है वो लोग और किसका जिस्ट है यहाँ पर डिटरमाइन करेगा लॉ, कि ये भी यहाँ पे क्लियर नहीं है। ठीक है, ये आ गया हमने कि किसकी वॉल्जिस्ट है यहाँ पर लॉ की शेप में है, यहाँ पर लें या वाइस वर्सा। उसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट आता है कि inconsistent of the theory, inconsistent, inconsistency कैसे है। Savigny क्या कहता है, वन हैंड पे एम्फेसाइज करता है national character of the law, but दूसरी साइड में क्या कहता है, रिकमेंड क्या करता है कि method of the Roman law to be adopt for the modern condition के लिए। अब रोमन लॉ को अडॉप्ट करो, एक साइड में वो कहता है नेशनल करेक्टर को, तो यहाँ पर इनकंसिस्टेंसी है in the theory of the Volksgeist, तो इस आधार पर इसको यहाँ पर क्रिटिसाइज किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट कहते हैं कि Volksgeist is not the exclusive source of the law. हमने सोर्स ऑफ लॉ है jurisprudence में पढ़े हैं, इंटरनेशनल लॉ में भी पढ़े हैं, जिनकी वीडियो आपको इस चैनल पे मिल जाएगी, लेकिन उसमें अंदर बहुत सारे सोर्सेज दिखाए गए हैं लॉ के। तो यहाँ पर अकेला Volksgeist है उसको सोर्स ऑफ लॉ एक्सक्लूसिवली नहीं माना जा सकता। लेकिन Savigny साहब कहते हैं कि यह ये है तो ये करेक्ट नहीं है। लॉर्ड लॉयड ये भी कहते हैं कि Savigny अंडररेटेड कर देता है सिग्निफिकेंस ऑफ द लेजिस्लेशन को of the for the modern society. अब Savigny कहते हैं कि डेलिबरेट लेजिस्लेशन है वो यहाँ पर नहीं हो सकता है, Volksgeist को प्रायोरिटी दी है। तो वो मॉडर्न सोसाइटी में आजकल क्या चलता है, लेजिस्लेशन चलता है। ठीक है, तो जहाँ पर हम सोसाइटी के अंदर डेवलपमेंट ऑफ लॉ की बात करते हैं तो वो लेजिस्लेशन के द्वारा भी यहाँ पर सोसाइटी में लॉ है वो एट प्रेजेंट मॉडर्न सोसाइटी में डेवलप होता है। तो इस आधार पे भी इसका क्रिटिसाइजेशन, इस आधार पे भी इसका क्रिटिसिज्म किया गया है। I hope कि आपको वीडियो इंटरेस्टिंग लग रही होगी, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें यार ऐसी ही और वीडियो पाने के लिए। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि other law influencing factor ignore. Law को अदर फैक्टर भी है वो भी इन्फ्लुएंस करते हैं ना, उनको यहाँ पर इग्नोर किया गया है। Savigny ने अपनी थ्योरी के अंदर जितने भी जो लॉ ओरिजिनेटेड फैक्ट है रहे हैं उनको एक लॉ को ओरिजिनेटेड होने में हेल्प करते हैं, उनको इग्नोर किया गया है। ये टोटली इग्नोर कर देता है जजेस के फंक्शंस को लॉ क्रिएट करने के लिए। आजकल जजेस एट प्रेजेंट मॉडर्न सोसाइटी के अंदर जजेस बहुत सारे फंक्शंस ऐसे करते हैं जो कि लॉ को क्रिएट करने में यहाँ पर हेल्प करते हैं। बहुत सारी जजमेंट्स आती हैं जो कि आगे चल करके लॉ का एक तरह से फॉर्म ले लेती हैं लेजिस्लेशन के थ्रू। पेंटोन क्या कहते हैं कि एक क्रिएटिव वर्क ऑफ जजेस and jurist was treated rather too lightly by the Savigny. Savigny ने ये जो जजेस हैं, जूरिस्ट हैं, जो कि लॉ बनाने में सबसे ज़्यादा इनका हाथ होता है जूरिस्ट का, इनको बहुत ही लाइटली लिया है। हालांकि ये खुद एक जूरिस्ट थे।
तो इस आधार पे भी इनको इग्नोर किया गया है। ये एक अनफॉर्चुनेट है इस डॉक्ट्राइन का, क्या कि जो डॉक्ट्राइन ऑफ वोल्कजिस्ट है वो यूज्ड किया गया था नेशनल सोशलिस्ट के द्वारा जर्मनी में for the entire different purpose के लिए। यहाँ पर क्या था, इसके अकॉर्डिंग कुछ और था, लेकिन यहाँ पर बहुत ही एक डिफरेंट पर्पज़ आपने जर्मनी में देखा होगा हिटलर के द्वारा, जो कि एक ब्रूटल लॉ के तौर पर वहाँ पर पासिंग, पास किए गए थे against the Jews during the regime of the Hitler. Hitler के टाइम का आप सभी को पता है हिस्ट्री में क्या हुआ है। तो ये एक यहाँ पर अनफॉर्चुनेट इस डॉक्ट्राइन का मान सकते हैं कि जो कि यहाँ पर एक इंटायरली डिफरेंट पर्पज़ के लिए यूज़ किया गया था। आई होप कि आपको ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग लगी होगी और होप कि इसने आपके सारे डाउट क्लियर कर दिया होंगे। और अगर आप चाहते हैं कि अपने दोस्तों के भी डाउट हो, वैसे चाहते ही होंगे, तो उनके साथ में भी शेयर कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे ही और वीडियो पाने के लिए, और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि उसका नोटिफिकेशन है जो आपको ज़रूर मिले। ठीक है, तो चलिए चलते हैं, आप इसकी रिवीजन कीजिए बुक से। Thanks for watching, keep learning, keep growing.